नेपाल के प्रधानमंत्री केपी सर्मा ओली द्वारा भगवान राम पर दिये गए विवादित बयान के बाद अब इसका खामिया जा जहां भारत नेपाल के रिस्तों पर पड़ा है तो यहां पे जो नेपाली रहते हैं उन पर भी इसका असर देखने को मिला है भारत और नेपाल के बीच एक मैत्री पूर संबंध हुआ करते थे और वाराणसी में अगर प्रधानमंत्री नरिंद मोदी के संसदी चेतर वाराणसी की बात की जाए तो वारणसी में नेपाली बड़ी संख्या में रते हैं एक इलाका है जहाँ पुरे नेपाली लोग ही रते हैं वो यहाँ पे रुजगार के लिए पहुचते हैं यहाँ पढ़ने के लिए पहुचते हैं लेकिन अभी विश्वे हिंदू सेना ने प्रधान मंतरी नरिद मोदी दी है कि वो अपने इस विवादित बयान को वापस ले अन्यथा यहां रहने वाले नेपालियों को इसका पड़िराम भुगतना पड़ेगा तो वहीं विश्व हिंदू सेना के कारेकरताओं ने वारणसी के गंगा घाट पड़ एक नेपाली युवक को पकड़ कर उसका जब परदान मंतरी के मुर्दाबाद के नारे नेपाली युवक से लगवाए गए आप इस वीडियो में देखिए नेपाली परदान मंतरी मुर्दाबाद मुर्दाबाद जो नेपाली मुर्दाबाद नेपाल को परदान मंतरी लए हामिले रोजी रोजगार दिये शैना हमें इंडिया म हाँ आच्छू ता हामरो हकड की न चीनी राज हू नेपाल को कत्ती मान्चे बीदयेश का कमाऊनू खाने को लगी हामने लए इंडिया ले सहरा दियेग हो पाल को बसेंदा ने पाल को बसेंदा होई ना शरी राम अँसे ना जेसे ही ये वीडियो वीडियो उसल मीडिया पर वायरल हुआ इस मीडियो को प्रशाशन तक जैसे ही ये वीडियो पॉचा विश्व हिंदु सेना ने सहर के कई एलाकों में जहां पे नेपाली मंदिर है नेपाली मठ है और कई ऐसे इलाके जहां पर नेपाली लोगों का ज्यादे आना जाना रहता है वहां पर इस तरह की पोस्टर भी चस्पा किये हैं और नेपाली यूवक का जो सिर्म उंडवाया उसका वीडियो जब से सोसल मीडिया पर वाइरल हुआ है प्रसासन न नेपाल शेफ दर्वा करके उसका वीडियो मना करके फेस्बूप पर डाला गया है और उसको नेपाल के प्रधार मंत्री के एक बक्तब में से करेंट किया गया है उसके दौरा इक कारी किया गया था इस पूरे प्रक्रणकों का बहुत ही कंभिरता से लेते हुए ठाना भेल प्रणकों का बहुत है उसके प्रणकों का बहुत है